बिल्कुल मार्केट जैसा फ्रेंड्स हम bread pakora बनाकर तैयार करेंगे घर पर ही। आपको मार्केट से बिल्कुल भी कम नहीं लगेगी। आप बहुत ही अच्छे तरीके से ना bread pakora बनाकर तैयार कर सकते हैं घर पर ही। मार्केट का bread pakora आप खाना भूल जाएँगे जब इस तरीके से आप घर में बनाएँगे। तो चलिए फटाफट रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि आलू का मसाला तैयार कर लेंगे। तो उसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर डाल दिया सरसों का तेल। अब देखिए तेल गर्म होने के बाद डाल दिया है मैंने बारीक कटी हुई हरी मिर्च, उसके साथ ही बारीक कटा हुआ प्याज। दोनों को अच्छे से हम भूनेंगे और प्याज को ना हमें ज़्यादा देर तक भूनना नहीं है, बस आपको दो से तीन मिनट के लिए भूनना है ताकि प्याज जो है हमारा थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, बस उतना तक ही हमें प्याज को भूनना है। और ये देखिए अब यहाँ पर डाल देंगे हम आधा छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटे चम्मच चिल्ली फ्लेक्स, यहाँ डाल देंगे हम आधा छोटे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। तो फ्रेंड्स कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ना बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है। यहाँ डाल देंगे आधा छोटे चम्मच धनिया पाउडर। तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालने से क्या होता है कि कलर बहुत ही बढ़िया आता है। और हाँ, यहाँ पर आप चाहें तो चिल्ली फ्लेक्स के जगह पर लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो मसाले को अब हम ज़्यादा देर तक नहीं भूनेंगे, दो मिनट भूनने के बाद देखिए यहाँ पर हम डाल देंगे आलू। तो यहाँ पर मैंने उबले हुए आलू लिए हैं, इसको मैंने बस हाथों से मैश कर लिया है। आप चाहें तो इसे पोटैटो मैशर से मैश कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ध्यान रखना है ना कि इसको आप हाथों से ही मैश करें या फिर पोटैटो मैशर जो भी हो, लेकिन इसको ग्रेट ना करें, कद्दूकस ना करें। कद्दूकस करने से क्या होता है ना कि आलू जो है चिपचिपा हो जाता है, मतलब पूरा मैश नहीं करना है हमें, बस चंकी चंकी रखना है। तो मार्केट वाले भी फ्रेंड्स बिल्कुल ऐसे ही रखते हैं। जिस तरीके से मैं बता रही हूँ बहुत ही अच्छी बनेगी, इस तरीके से आप ज़रूर बना कर देखिएगा। ये देखिए अब अच्छे से ना इसको मिक्स कर देना है मसाले के साथ। ये आप देख ही सकते हैं कितनी बढ़िया लग रही है मसाला हमारी। अब यहाँ पर डाल देंगे हम स्वाद अनुसार नमक। अब नमक डालने के बाद आपको अच्छे से इसको नमक के साथ मिक्स करना है और पाँच मिनट के लिए आपको मीडियम फ्लेम पर इसको अच्छे से पका लेना है। पाँच मिनट आपको भून लेना है और पाँच मिनट के बाद फ्रेंड्स देखिए बिल्कुल हमारा आलू का मसाला बनकर तैयार है। और फ्रेंड्स ये देखिए खाने में तो बहुत ही अच्छा लगेगा मसाला हमारा, टेस्टी भी है। तो चलिए फटाफट हम नेक्स्ट प्रोसेस को देख लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर कुछ ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं। अब क्या करना है ना कि आपको यहाँ पर आलू लेना है, मतलब आलू का मसाला लेना है और भर भर के हमें डाल देना है। मार्केट वाले तो कंजूसी करते हैं, थोड़ा थोड़ा डालते हैं, लेकिन देखिए हम घर में बना रहे हैं तो हम कंजूसी क्यों करें। हम यहाँ पर ढेर सारा आलू का मसाला लेंगे और चारों तरफ से अच्छे से इसको हम लगा लेंगे। अब क्या करना है कि दूसरा ब्रेड लेंगे और बस इसके ऊपर इस तरीके से रख देना है। हल्का सा प्रेस करेंगे और ये देखिए बिल्कुल रेडी हो गया है। तो वैसे ही हमें करके सारे को हमें तैयार कर लेना है।
अब देखिए तैयार करने के बाद आपको क्या करना है कि ऐसे तो हम इसको फ्राई करेंगे नहीं, इस देखिए बस हम इसको शेप दे देंगे जैसे bread pakora का रहता है, इस तरीके से तिरछे काट देंगे। तो यहाँ पर कितने लोग क्या करते हैं कि मिनी bread pakora पकाना रहता है तो इस तरीके से तो आपने काटा ही और बस एक कट बीच से आप और लगा देंगे तो बस यहाँ पर चार पीसेस हो जाएंगे। लेकिन मैं यहाँ पर देखिए बिल्कुल ऐसे ही पकाऊंगी, इसे ज़्यादा छोटा नहीं करूँगी। तो बस इस तरीके से आपको निकाल लेना है। और ये देखिए इसी तरीके से ना हम सारे ब्रेड पकौड़े को ऐसे करके पहले हम तैयार कर लेंगे। उसके बाद हम देख लेंगे यहाँ पर नेक्स्ट प्रोसेस। देखिए है ना, बिल्कुल ऐसे ही आपको रेडी कर लेना है। तो अब हम फ्राई करने के लिए यहाँ पर बेसन का घोल बना लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी बेसन लिया है। अब यहाँ पर डाल देंगे हम तीन चम्मच मैदा। तो फ्रेंड्स बिल्कुल आपको मैदा इस्तेमाल करना है, इससे क्या होगा ना कि bread pakora फूली फूली बनेगी और जैसे मार्केट में यूज करते हैं ना, बिल्कुल मैं वैसे ही आपको बता रही हूँ। अब यहाँ पर डाल देंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, यहाँ पर चिल्ली फ्लेक्स, यहाँ पर आप लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर डाल देंगे आधा छोटी चम्मच नमक और कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को क्रश करके डालें, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, टेस्ट आएगा। तो फिर देखिए bread pakora आपको मुलायम चाहिए, नरम चाहिए तो यहाँ पर आप मैदा ऐड कर सकते हैं। अगर आपको कुरकुरी चाहिए तो यहाँ पर मैदा की जगह ना आप डाल सकते हैं चावल का आटा, इससे कुरकुरी बनेगी। तो हमें बिल्कुल मार्केट जैसा बनाना है, इसलिए मैंने मैदा का इस्तेमाल किया है। अब क्या करना है आपको कि थोड़ा-थोड़ा पानी आपको डालना है और इसका घोल तैयार कर लेना है। तो ध्यान रखना है आपको कि ज़्यादा पतला घोल भी नहीं बनाना है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा, बिल्कुल नॉर्मल बनाना है। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। तो ये देखिए हमारा बेसन का घोल बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हम एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और देखिए मैंने यहाँ पर डाल दिया है रिफाइन ऑयल। तो बस यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है ना कि उसको तेल को तो हम गर्म होने ही देंगे। और देखिए यहाँ पर मैं आपको डिप करके बताती हूँ कि किस तरीके से करना है। तो ये देखिए बस एक bread pakora लेना है, मतलब अभी तैयार नहीं हुआ है bread pakora, बस वही स्लाइसेस हमें लेना है और इस तरीके से देखिए डिप कर लेना है। तो ज़्यादा देर तक ब्रेड को बेसन में ना रखें, नहीं तो क्या होगा कि ब्रेड बिखरने लगेगी। और इस तरीके से आपको लेना है और कढ़ाई में डाल देना है। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से ऐसे। थोड़े देर के बाद आपको इसे पलटना है, बस जस्ट डालना है, उसके बाद नहीं पलटना है। थोड़े सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा ना, उसके बाद आपको पलटना है। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से तो प्रॉपरली कलर आ जाएगा, थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, उसके बाद हम इसको निकालेंगे। तो कम से कम आपको इसे तलने में पाँच मिनट का टाइम लग जाएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है ना, तो वैसे ही आपको तैयार करना है। अब हम क्या करेंगे, इसको निकाल लेंगे, इसका एक्स्ट्रा तेल हम इसको निकाल लेंगे इसी में। और देखिए आप देख ही सकते हैं फ्रेंड्स कितना बढ़िया हमारा bread pakora बनकर तैयार हुआ है। मार्केट से बिल्कुल भी कम नहीं लग रही है, है ना। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर एक बार और दिखा रही हूँ डालकर, देखिए इस तरीके से आपको डालना है और तुरंत नहीं पलटना है, थोड़ी देर के बाद आपको पलटना है। तो बस ये देखिए बस उलट पुलट कर लेना है आपको और इसी तरीके से आपको तैयार कर लेना है bread pakora.
ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है कलर देखने में। तो ऐसे ही आप भी बनाइएगा, बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा। और ये देखिए इस तरीके से देखिए मैंने अभी चार ब्रेड पकौड़े बनाए हैं, तो इसी तरीके से ना आपको सारे बनाकर तैयार करने हैं। और ये लीजिए मैंने सारे बनाकर तैयार कर लिए हैं। फ्रेंड्स आप देख ही सकते हैं फूली फूली bread pakora बनी है, आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया है ना। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा। ये देखिए मैं आपको तोड़ कर दिखा रही हूँ, बिल्कुल सॉफ्ट नरम जैसे मार्केट में रहती है बिल्कुल वैसे ही। ये देखिए मार्केट से बिल्कुल भी कम नहीं है, तो आप इस तरीके से ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ये देखिए तो ऐसे बनाइए। अभी तो होली भी आ रही है, तो इस होली पर आप bread pakora तो बनाते ही हैं, लेकिन मेरे बताए हुए तरीके से बनाया बहुत ही अच्छी बनेगी। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।